मेरे प्रियों, इस मसी के नाम से आपको मेरा प्यारा नमस्कार आज के दिन में प्रबु इस मसी आपसे बात करते हैं, क्या आप महसूस करते हैं? प्रति दिन अपने वच्चनों से प्रबु आपसे बात करता है, प्रबु मुझसे बात करता है, इस वच्चन से प्रबु मुझसे बात करता है, ऐसे विश्वास करके इस वच्चन को अपनाना है, ठीक है? इस वचन को सुनके हमें क्या करना है नीती वचन चार अध्याई पांचों वचन में प्रभु कहता है उनको बूलने जाना नै मेरी बातों को छोड़ना प्रभु कहता है मेरा बेटा मेरा बेटी मेरे वचन को तु बूलना नहीं है और इधर उधर भटकना नहीं है वच्छन को अच्छा से मनन करना है, अपने दिल की पटियों में लिखके भी रखना है, ना के वे लिए वच्छन को भी नहीं चोड़ना है। इसलिए अपने आपको अरपन करना है, बिस्नस करने वालें, काम करने वालें, सेवा करने वालें, पढ़ने वालें, कोई भी हो, सब के लिए वच्छन है ना, औरों के भार में नहीं, मैं एक सेवक हूँ, सेवक किस प्रकार रहना है, विश्वास योग्य सत्य दास, इसी को प यही प्रबु चाहता है, यही प्रबु चाहता है, यही जीवन शायली है, सेवक के लिए प्रबु बहुत लिख के रखा है, उसी का अनसार जीवन बिताने से ही, प्रबु चाता है, इसका मतलब वच्छन से मैं इदर उदर नहीं आना है, वैसे ही आप विद्यारती है, आप नव जवान है तो, जवानी में किस प्रकार चलना है, लिख के दिये हैं, बिसनस करते हैं किस प्रकार रहना है, लिख के दिये हैं, परिवार में बाहर किस प्रकार रहना है, सारी बातों को हमें लिखके दिया है, उससे दाएं बाएं इधर उदर नहीं वोना है यदि आर्पन करेंगे तो खुशी के साथ आप रह सकते हैं प्रभु आपको हाथ पकड़ कर हमेशा अगुआई करेगा वच्छन को नहीं मानूंगा वच्छन का आग्याकारी नहीं बनूंगा हाँ बाई मैं चलता हूँ प्रातना करता हूँ मैं आत्मिकता में बढ़ते रहता हूँ इस प्रकार आप सोचते रहेंगे ये मसी जीवन नहीं है वच्छन का अनसार जीवन निर्वा करने के लिए आरपन करेंगे तबे यही मसी जीवन का हला सकते हैं इस जीवन के लिए आरपन करेंगे हे पिता तेरे वच्छन को छोड़कर दाएं बाएं नहीं जुकना है तेरे वच्छन का अनसार जीने के लिए मुझको और इन लोहों को मैं सोमता हूँ प्रभू यह वच्छन दिल की गहराई में एक काम करने पाएं इस वच्छन का अनसार जीवन बिताने के लिए मैं अपने आपको अरपन करता हूँ मुझे अनगरिदें पिता ये श्यक के नाम से प्रातना करता हूँ पिता आमेन आमेन